दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम विंडो सेवन में अपडेट कैसे आप करें दोस्तो कई बार क्या होता है जब हम विंडो सेवन फॉर्मेट मार्के नया इस्टॉल करते हैं तो हमारी update default on होती है और Windows 7 की update आने से हमें कई बार परेस आने भी होती है तो दोस्तो अब मैं आपको बताऊंगा कि हम Windows 7 में update कैसे वाप करें Windows 7 में दोस्तो अपडेट वाप करने के लिए सबसे पहले हमें open करने पड़ेगी control panel तो यह रही control panel इसे हमने open किया और इसमें दोस्तो विंडो अपडेट यह option बनाए है इसे अब हमें open करना पड़ेगा क्लिक किया open किया तो यहाँ पे देखो दोस्तो change setting पर हमें click करना पड़ेगा जो left side पर लिखा हुआ है यह देखो दोस्तो तो यहाँ पे default install update automatically select है इसे अब हमें change करके यह select करना पड़ेगा never check for update not recommended यह हमें select करना पड़ेगा अब हमें select करते है select किया अब हम ok पर क्लिक करते है ok पर क्लिक किया तो दोस्तो बस हमने विंडो 7 की automatic update अब off कर दिये अब हमारे computer में Windows 7 की कोई भी update नहीं आएगी तो दोस्तो बस मेरे यह वीडियो में इतना है